हेलो दोस्तों, एक बार फिर मैं अमीन आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज का मेरा वीडियो का टॉपिक है कि देसी मुर्गी पालन कैसे की जाए, यानी देसी हो या local हो, सौ मुर्गी में खर्चा कितना आएगा और सौ मुर्गियों में ज़्यादा से ज़्यादा कैसे कमाई यानी प्रॉफिट की जाए। तो आइए इन सारी विषय पर आज हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको पहले ये तय कर लेना होगा कि आप जो फार्म करने जा रहे हो वो अंडे उत्पादन के लिए है या मांस उत्पादन के लिए है। इन दोनों में से आपको ये तय कर लेना है। तो मेरा, मैं ज़्यादा से ज़्यादा यही प्रेफर करूँगा कि आप लोग मीट के लिए जाओ, उसमें कम दिनों में ज़्यादा पैसा है। तो ये जो वीडियो में आप लोग local या देसी ब्रीड के मुर्गियाँ देख रहे हो, तो इसे हर किसी को पता है कि हम अक्सर हमारे घर में मुर्गी होती ही है। हम लोग क्या करते हैं, इसे खुले जगह में छोड़ देते हैं, तो वो दिन भर अपने आप खाना ढूंढता हुआ खाते हैं और शाम को अंधेरा होने से पहले वो वापस अपने रहने की जगह यानी कूप में चले आते हैं। तो इसी को हम आधार बना के आज का आजकल जो कमर्शियल फार्मिंग शुरू की है, तो इसी का आधार बना के शुरू की है। तो आइए जाने कैसे हम लोग कमर्शियल फार्मिंग में अच्छा खासा कमा सकते हैं। दोस्तों, जो मुर्गियों का चूजे होते हैं वो अंडे से निकलने के लिए बीस या इक्कीस दिन की ज़रूरत होती है। इसके साथ साथ जो चूजे अंडे से निकलेगा तो उसको हमें ब्रूडिंग के लिए भेजना पड़ेगा। ब्रूडिंग में टेम्परेचर थर्टी फोर से थर्टी सिक्स तक रखना चाहिए और local मुर्गी का दो हफ्ते में ब्रूडिंग कंप्लीट हो जाते हैं। तो ब्रूडिंग में हमको क्या है, वाइमारेल या अच्छे खासा कुछ विटामिन देना पड़ेगा ताकि वो तंदुरुस्त बना रहे चूजे। देखिए दोस्तों, poultry farming यानी chicken farming में जो मुर्गा होता है ना, जो मेल होते हैं, तो उसका वज़न जो होता है ना वो बहुत ही कम दिनों में और बहुत ही तेज़ी से बढ़ता जाता है, यानी फीमेल की तुलना की जाए तो। तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा अगर हो सके तो आप लोग मेल चूजे को लाने की कोशिश कीजिए अगर कहीं से ख़रीद रहे हो तो। अंडे के उत्पादन के लिए मुर्गियों में रेशियो एक मेल के मुकाबले तीन या चार फीमेल यानी मादाएँ होना ज़रूरी होता है। मैंने यहाँ पे सौ चूजे पालन में कितना खर्चा होता है और उन सौ चूजे को मार्केट में बेचने पर कितना प्रॉफिट होता है, हाँ, उन पर काफ़ी रिसर्च करने के बाद, हाँ, कैलकुलेशन के बाद ये आप लोगों के सामने लाया हूँ, तो इसे गौर से देखिएगा। सौ चूजे पालन के लिए आपके चूजे में खर्चा आएगा चार हज़ार पाँच सौ, मेडिसिन में ज़्यादा से ज़्यादा एक हज़ार और जो फीडिंग है उसमें आठ हज़ार और बाकी जो इलेक्ट्रिसिटी या ये वो होता है कुल मिला के ढाई हज़ार, यानी कुल खर्चा हुआ हमारा सोलह हज़ार रुपये सौ चूज़ों के लिए। अब सौ चूज़ों में हमारा प्रॉफिट कितना होगा वो देखिए। मुर्, local मुर्गियों का साल भर में तकरीबन साढ़े तीन सौ से ऊपर ही पर के जी ऐसे ही रेट रहता है। तो दो महीने में हर एक मुर्गी का वज़न कम से कम 800 ग्राम होगा। तो उस हिसाब से 800 ग्राम के हिसाब से एक मुर्गी का मार्केट प्राइस हुआ आपका तकरीबन तीन सौ रुपये। तो सौ मुर्गियों का हमारा मार्केट प्राइस हुआ तीस हज़ार रुपये और हमारा खर्चा आया था सोलह हज़ार रुपये। तो तीस हज़ार से सोलह हज़ार माइनस कर देने से चौदह हज़ार रुपये हमारा नेट प्रॉफिट होता है, यानी सौ चूज़ों में आपका चौदह हज़ार रुपये प्रॉफिट होगा। अब ज़रा देखिए, सौ मुर्गी में हमारा प्रॉफिट होता है चौदह हज़ार, तो अगर हम सौ को पाँच सौ कर दे तो हमारा प्रॉफिट होता है सत्तर हज़ार। और अगर हम एक हज़ार murgi palan करें तो हमारा प्रॉफिट होता है एक लाख चालीस हज़ार, यानी दो महीने में हमारा इनकम होगा एक लाख चालीस हज़ार, यानी सत्तर हज़ार रुपये पर महीना। देखिए murgi palan का घर कैसे होता है। आपका जो एकदम नीचे जो है ना डेढ़ या दो फुट, हाँ वो पूरा ब्लॉक होना चाहिए ताकि कुत्ते हो या बिल्ली हो वो घुस ना सके। तो उसके बाद वो डेढ़ दो फुट के ऊपर नेट लगा देना चाहिए ताकि हवा आ सके, धूप आ सके, और उसके ऊपर में फिर उसे ब्लॉक कर देना चाहिए। ये जो आप वीडियो में देख रहे हो बिल्कुल इसी तरह घर बनना चाहिए। आप छोटे मोटे खर्चे बचाने के लिए जैसे फीडर हो या पानी देने का सामान हो, वो आप अपने हाथों से घर पे ही बना लीजिए, आपका बहुत पैसा बच जाएगा। अब ज़रा इस वीडियो को घर से देखिए। हाँ, यहाँ पे बाहर खुली जगह पर नेट लगा के murgi palan की जा रही है। और अभी जो देख रहे हो वो कूप बोलते हैं, यानी बंद कमरे के अंदर murgi palan की जा रही है। तो आप murgi palan जैसे भी हो कर सकते हो, पर शर्त यही होना चाहिए कि मुर्गी को कुत्तों से बचाना है, बिल्ली से बचाना है, और आपका खर्चा भी जितना हो सके कम होना चाहिए। हाँ, तभी जाकर आपको ज़्यादा प्रॉफिट या आय मिलेगा।
देखिए murgi palan जो होता है।
वो बहुत ही सरल और आसान होता है और इसमें पैसे भी काफ़ी कम लगता है दूसरे बिजनेस के मुकाबले, और आय तो बहुत ज़्यादा होता है। तो इसीलिए आप एक बार मन में ठान लीजिए और कर लीजिए, यानी करूँगा, अगले साल करूँगा, अगला महीना, ऐसा नहीं, आप एक बार कर लीजिए। अभी जो पिक्चर देख रहे हो ये है आजकल का modern और साइंटिफिक farming, यानी देसी हो या local हो या कड़कनाथ या जो भी हो आपका कंट्रीब्यूट जो भी हो, तो इसी तरह से ही murgi palan की जाती है। ये अपने बॉयलर फार्म ज़रूर देखा होगा, तो बॉयलर फार्म जैसा होता है वैसे ही देसी मुर्गियों का भी farming की जाती है।
यह जो पिक्चर में आप लोग काले काले मुर्गियाँ देख रहे हो, हाँ, इन मुर्गियों को कड़कनाथ मुर्गियाँ बोलते हैं। तो ये पूरा काली होती है, इसका मीट भी थोड़ा हल्का सा काली होती है। तो इस मीट का काफ़ी डिमांड है मार्केट पे और इस kadak nath farming भी आजकल काफ़ी पॉपुलर हो रहा है, तो आप भी ये ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद। और अगर मेरा इस वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.